सन 1971 में पाकिस्तान से भारत आये गेना जी सुतार अपने साथ वहां की प्रचलित एपलिक वर्क कला लेकर आये गेना जी अपने परिवार के साथ गुजरात के बना स्खटा जिल्ले के धराद गाव में आबसे वह मजदूरी कर अपना गुजारा करते थे लेकिन गेना जी के बेटे विश्णू ने अपने पिता से एपलिक वर्क की कला सीख कर इस कला को आगे बढ़ाने का फैसला किया पहले एपलिक वर्क से परदे, चद्दर, कालीन जैसी चीज़े बनाई जाती थी लेकिन विश्णू अब इस कला से साड़ी और कई अन्य ड्रेसिस बनाते है एपलिक वर्क में सबसे पहले कपड़े पर डिजाइन बनाई जाती है और फिर उसे चहनी की मदद से काटा जाता है फिर इसके नीचे दूसरा कपड़ा रख कर उसमें टाके लगाए जाते है विश्णू ने आसपास के गाउं की 200 महिलाओं को इस वेवसाई से जोड़ कर उन्हें रोजगार भी दिया है आज पूरे भारत में अकेले विश्णू ये कला जानते है और उनके बनाए गए उत्पाद आज पूरे देश में मशूर है उनकी इस कला के बारे में जानने के लिए देश भर से फैशन डिजाइनिंग के स्टूडेंट्स आते है और तो और उनकी बनाए गई साडिया और ड्रेस बॉलिवूड की एक्टरसीज भी बेहत पसंद करती है अगर आप भी एपलिक वर्क से बनी साडिया और ड्रेस खरीदना चाहते हैं तो इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं